नमस्कार दोस्तों, ग्रीन फूड मैजिक में आपका स्वागत है आज दोस्तों हम बनाएंगे चम चम की मिठाई यह चम चम की मिठाई बंगाल की बहुत ही फेमस स्वीट है इसको बनाने के लिए हमने लिया है एक कब चीनी लिए है थोड़ी सी चेरी लिए है आधा कब नार सबसे पहले हम इस दूद को बालेंगे अब यह देखिए दूद में उबाला गया है अब हम नीबू का रसी दालेंगे इसमें बाले बाले यह देखिए दीफटन लगा है अब यह देखिए दूद अची तरह से फट गया है देखिए और हम गैस बन करेंगे और इसको चानेंगे कपड़े में चली लगाई है और इसमें चान लेंगे इसको अब हम इसको पानी से थोड़ा वाश कर लेंगे जो कि इसमें नेबू की खटास ना रहे नेबू की खटास दूल जाएगी इस तरह वाश करेंगे अब हम इसको निचोड़ कर कहीं आसी जगे टांग देंगे जिससे की इसका पानी सारा निचड़ जाए अब यह देखिए ठंडा हो गया है अब इसको हम मेश करेंगे लेखिए लेखिए से की अब यह देखिए मैंगे लेखिए आरिफ लेखिए 5 गडिऴ लेखिए अब देखिए डोप सॉफ्ट हो गया है अब इसमें हम कॉर्ण फिलोड मिलाएंगे अब इसमें पर गया है अबड़ की कि उजए और भी स्क्ट है अब इसमें इसमेंगे अबड़ ऑफ नदोद्ट रही है अब देखिए अब हम इसके बनाएंगे ऐसे करके हम सारे बना देंगे ऐसे सेफ दे देंगे इसकी अब देखिए सारे आसे बनानेंगे अब देखिए जलाएंगे और यह चीनी डाल देंगे दो बोल पान जान देंगे इसमें और इसको बलने देंगे अब देखिए पाने गुल गया है सिरप इसमें हम डाल देंगे और इनको दस मिनट अब हम पकने देंगे अब देखिए हो गए है अब हम गैस बन करेंगे और इनको निकाल लेंगे हम चम चम में बनने के लिए मावा बनाएंगे देखिए मावा देखिए की डालूंगे पहले और यह दूर डाल दूंगे एक कब दूर लिया दो और यह चीनी भी डालनेंगे हाप कटोरी चीनी दिया में मिल्क पौडर डालेंगे अधर कटोरी मिल्क पौडर लियाना है इसको हम पकाएंगे जब तक कडाई को छोड़ना से रूणा कर देगा यह देखिए हम इसको लगाता चलाएंगे क्योंकि यह लग जाएगा नीचे इसलिए हम इसको लगाता चलाते रहेंगे जब तक यह एक आटे के डो जैसा नहीं बन जाएगा यह देखिए यह टाइट फॉम में आने लगा है इसमें में थोड़ा सा कूट के लड़ दार देंगे अब हम इसको बीच से कट करेंगे ऐसे कट कर देंगे और इसमें बीच में हम यह बार देंगे और थोड़ा समय तिस्ता लगा दूने इनके उपर यह देखिए ऐसे हम सारे भर लेंगे अब देखिए अब हम इस पर चांदी के वर्क दगाएंगे कर दो देखिए दोस्तों हमारे बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही सुन्दर चम चम त्यार हुए हैं और अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करें आपके वाए आगे मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ